हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना चैनल nightingale nursing academy में। आज मैं आपके लिए फिर से न्यू अपडेट लेके आ गई हूँ, जो कि स्टाफ नर्स की वैकेंसी। जी हाँ, ये वैकेंसी जो निकाली गई है वो इंदौर में निकाली गई है। भोपाल के इंदौर में वैकेंसी जो निकाली गई है, जिसमें कि मेल और फीमेल दोनों के लिए अलग अलग कैटेगरी वाइज इसको डिवाइड किया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं पूरा डिटेल बताने वाली हूँ। इसके लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, एज कि एज रिलैक्सेशन कितना है, पेमेंट कितना मिलेगा, पूरा डिटेल। तो बने रहिए मेरे वीडियो के एंड तक, क्योंकि वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि नीचे क्योंकि नर्सिंग से रिलेटेड जितने भी अपडेट आते हैं वो ये इस चैनल पे आपको nightingale nursing academy चैनल पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, साथ में आपको इस बहुत सारे वीडियो का आपका पीडीएफ भी अवेलेबल मिल जाता है। साथ में अगर आपको नर्सिंग से रिलेटेड जितने भी कुछ सब्जेक्ट के बारे में पढ़ना है तो आप मेरी चैनल पर जाके देख सकते हैं और बहुत सारी वीडियोस हैं। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं कि ये वैकेंसी जो निकाली गई है, कार्यालय मुख्य कार्यपालन अधिकारी और अधिनिष्ठा महात्मा गांधी स्मृति चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर के द्वारा ये वैकेंसी जो निकाली गई है। अपडेट दे सकते हैं, ग्यारह दिसंबर को ही ये अपडेट आ गया है। ठीक है, हम बात कर लेते हैं वैकेंसी की। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि महिलाओं के लिए, महिलाओं स्टाफ के लिए कुल रिक्त पदों की संख्या दो सौ चौंसठ है। ठीक है, जिसमें से सीधी भर्ती महिला स्टाफ के लिए कुल पद दो सौ ग्यारह, ठीक है, सीधी भर्ती में दो सौ ग्यारह है और एक संविदा के लिए, ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं महिला संविदा नर्स के लिए वो तिरपन, मतलब कुल मिला के आपका दो सौ चौंसठ जो पद है वो सिर्फ महिलाएं के लिए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम इसके बाद पुरुष का भी देखेंगे। तो यहाँ पे महिलाएं के लिए अनारक्षित के लिए देख सकते हैं फिफ्टी सेवन पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए थर्टी फोर, अनुसूचित जनजाति के लिए फोर्टी टू, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए थर्टी एंड आर्थिक रूप से कमजोर के लिए ट्वेंटी वन। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल जो होगा वो दो सौ ग्यारह पोस्ट जो है निकाला गया है। साथ में हम देख लेते हैं यहाँ पे कर्मचारियों के लिए, तो कर्मचारियों के लिए यहाँ पे अनारक्षित के लिए देख सकते हैं पंद्रह, अनुसूचित जाति के लिए आठ, अनुसूचित जनजाति के लिए ग्यारह, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सात, आर्थिक रूप से कमजोर के लिए पाँच। ठीक है, मतलब फिफ्टी थ्री यहाँ भी पोस्ट है, मतलब टोटल आपका दो सौ चौंसठ पोस्ट जो है वो नर्स के लिए निकाला गया है। ठीक है, इसके बाद हम पुरुष के लिए देख लेते हैं। तो पुरुष के लिए देख सकते हैं टोटल ट्वेंटी नाइन पोस्ट निकाले गए हैं। तो सीधी भर्ती में ट्वेंटी थ्री पोस्ट हैं और संविदा कर्मचारी के लिए छः पोस्ट हैं। ठीक है, मतलब यहाँ ट्वेंटी नाइन पोस्ट है टोटल। तो यहाँ पे देख सकते हैं और अनारक्षित के लिए कितना है छः, और अनुसूचित जाति के लिए चार, अनुसूचित जनजाति के लिए पाँच, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए तीन एंड आर्थिक रूप से के लिए दो। ठीक है, इसके बाद है हमारा संविदा वाले के लिए जो कि छः पोस्ट हैं, जिसमें कि हब जितना भी है अनारक्षित अनुसूचित सबके लिए एक एक पोस्ट यहाँ पे निकाला गया है। ठीक है, ये थी। इसके बाद हम देख लेते हैं इसके लिए आपकी योग्यता क्या चाहिए।
तो स्टाफ नर्स के लिए आपको दसवीं पास होना चाहिए साइंस विज्ञान विषय से, साथ में आपका बीएससी एंड जीएनएम के हैं तो बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल से, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पे वेतनमान की बात करें तो यहाँ पे वेतनमान में देख सकते हैं कि शासन निर्देशन और देय वेतन होगा, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे देख लेते हैं, शासकीय नर्सिंग महाविद्यालय की उत्तीर्ण उम्मीदवारों को उनकी शैक्षणिक एवं व्यवहारिक गुणवत्ता एवं शासन द्वारा व्यय साधनों के दृष्टिगत रखते हुए स्क्रूटनी में उपयोगित किए जाने वाले स्टाफ नर्स की नियुक्ति प्रथम तीन माह के निश्चित पारिश्रमिक रुपये दस हज़ार प्रति माह पर की जाएगी। तीन माह पश्चात स्टाफ नर्स की परीक्षा ली जाएगी। उत्तीर्ण होने के पश्चात अभ्यर्थियों के नियमित स्थापना पर पदों में नियुक्त किया जाएगा। मतलब तीन महीने तक आपको क्या कर, आपका पूरा वहाँ पे पारिश्रमिक दस हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा। फिर तीन महीने के बाद आपको फिर से एग्जाम लिया जाएगा। उसके बाद अगर उत्तीर्ण होते हैं तो फिर से आपको नियुक्त किया जाएगा। उसके बाद ही आपको फिर से पेमेंट बताया जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसमें शुल्क, आवेदन शुल्क। तो इसके लिए आवेदन शुल्क आपको दस एक हज़ार रुपये चाहिए अनुसूचित अनुसूचित और जनजाति के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए, ठीक है। आर्थिक रूप से कमजोर निःशक्त जनों के लिए आठ सौ रुपये ही है यहाँ पे, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे अनारक्षित वर्ग के लिए एक हज़ार है, बाकी अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे आठ सौ रुपये दिया गया है। इसके बाद एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। तो एज रिलैक्सेशन में देख सकते हैं कि अनारक्षित वर्ग हेतु अठारह वर्ष और चालीस वर्ष, ठीक है, मतलब न्यूनतम आपका अठारह और अधिकतम चालीस अनारक्षित। अनुसूचित जनजाति अन्य पिछड़ा वर्ग ये सब के लिए अठारह और पैंतालीस तक जाएगा, क्योंकि यहाँ पाँच साल का आपका एज रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, ठीक है। उसके बाद ये मैंने आपको पूरा डिटेल बता दिया है। यहाँ पे चयन प्रक्रिया देख सकते हैं, चयन प्रक्रिया स्टाफ नर्स के लिए। तो हायर सेकेंडरी स्कूल अगर बारहवीं तो वहाँ के आपके बीस मार्क्स लिया जाएगा। अगर बीएससी जीएनएम किए हैं तो बीएससी वाले का पच्चीस और जीएनएम वाले का बीस, ठीक है। एमएससी के हैं तो पाँच और लिया जाएगा। टोटल आपका सौ, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे अंक दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद ये देख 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 सकते हैं फॉर्म है जिसमें कि आपको पूरा आपको फिल करना है यहाँ पे। और यहाँ पे I F S I code भी दिया गया है जिसके थ्रू आपको पैसा ट्रांसफ़र वगैरह करना है, ठीक है। तो ये पासपोर्ट साइट आपको पूरा यहाँ पे पूरा अपना डिटेल देना है। अगर आपको उसका पीडीएफ चाहिए तो मेरा और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, nightingale nursing academy करके है, ठीक है। तो वहाँ आपको पीडीएफ अवेलेबल मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसको पूरा देख सकते हैं। तो आज मैंने आपको पूरा डिटेल बता दी इस वैकेंसी के बारे में। अगर इसके अगर इससे रिलेटेड अगर कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो अगर आपको थोड़ा सा ही पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर लीजिएगा एंड वीडियो को शेयर कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्त न्यू वीडियो में इतने अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।